Hello friends, welcome to Edu Hub online classes. मैं हूं जयंत। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं Rajasthan cooperative की जो वैकेंसी थी दोस्तों 385 पोस्ट के लिए, उसका एग्ज़ाम 17 जुलाई को हुआ है। तो पूरा एग्ज़ाम का आज हम रिव्यू करेंगे कि किस तरीके का आपका एग्ज़ाम आया था, किस तरह से आपकी Cut off तैयार हो सकती है और कौन से शिफ्ट के अंदर जो है एग्ज़ाम इजी आया था। तो अगर हम बात करें दोस्तों शिफ्ट वन और शिफ्ट टू की, तो शिफ्ट वन के अंदर जो है Rajasthan GK अगर आप देखोगे तो स्टेटिक जीके आया था राजस्थान का और थोड़ा इजी लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो शिफ्ट वन के अंदर जो अगर जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है उनका Cut off थोड़ा हाई जा सकता है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं सेकेंड शिफ्ट की बात करूं तो सेकेंड शिफ्ट के अंदर मैथ के क्वेश्चन तो बहुत ही ज़्यादा इजी थे। मैथ के अंदर 40 में से 38 या आप 40 में से 40 नंबर बहुत ही इजी से कोई भी गेन कर सकता था। लेकिन यहाँ पे अगर मैं Rajasthan GK की बात करूँ तो Rajasthan GK का लेवल थोड़ा टफ आया था। Rajasthan GK के अंदर आपको करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे। तो सेकेंड शिफ्ट के अंदर जो है थोड़ी सी गड़बड़ी की गई है, थोड़ा सा करंट अफेयर्स का वेटेज बढ़ाया गया है, जबकि सिलेबस के अंदर कहीं पे भी करंट अफेयर्स के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई थी, ठीक है। किसी भी तरह से कहीं पे भी करंट अफेयर्स की इंफॉर्मेशन नहीं दी गई थी, लेकिन सेकेंड शिफ्ट के अंदर जो है करंट अफेयर्स के ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे दोस्तों। तो उससे हो सकता है जिनकी तैयारी अच्छी हो, जिनको करंट अफेयर्स अच्छे से आता हो, उनका तो एग्ज़ाम अच्छा हुआ है। अदरवाइज कुछ बच्चों का एग्ज़ाम जो है थोड़ी प्रॉब्लम आई है सेकेंड शिफ्ट में। लेकिन सेकेंड शिफ्ट में ये प्रॉब्लम केवल एक बच्चों के साथ नहीं आई है, क्योंकि जीके का लेवल टफ होने की वजह से सेकंड जो शिफ्ट था उसके अंदर आपको जो है Cut off भी थोड़ा कम देखने को मिलेगा। तो ये ओवरऑल आज हमने बात की है दोस्तों Rajasthan cooperative society board की जो एग्ज़ाम हुआ था सत्रह जुलाई को शिफ्ट वन और शिफ्ट टू की। अब मैं Cut off की अगर आपसे बात करूं कि क्या आपकी Cut off रहेगी, तो दोस्तों मैंने बहुत सारे बच्चे मेरे साथ पर्सनल कांटेक्ट में हैं, उन्होंने मुझे कॉल और व्हाट्सएप करके अपने अपने रिजल्ट बताए हैं। तो अप्रॉक्स मैं आपको बताना चाहूँगा और मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करूँगा इस वीडियो के कमेंट में आप अपना अपना स्कोर जो है एक्चुअल स्कोर वो आप मुझसे शेयर भी कर सकते हैं। तो मैं अगर आपको बताऊं, इसकी ज़्यादा Cut off नहीं जा सकती, 70 से 75, 75 में मैं बहुत ज़्यादा बता रहा हूँ, ये मैं Cut off आपको बता रहा हूँ जनरल की। जनरल की Cut off की मैं अगर आपसे बात करूँ तो 70 से 75 तक आपकी Cut off रहने की संभावना है। हो सकता है इससे नीचे ही जाएगा क्योंकि आपके एग्ज़ाम में निगेटिव मार्किंग नहीं था, लेकिन एग्ज़ाम जो है बच्चों ने बहुत ही कम बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था और बहुत ही कम लेवल की तैयारी करके गए थे बच्चे। मैं आपको साफ-साफ बता दूं, एग्ज़ाम में केवल 25,000 बच्चों ने ही अटेंड किया है एग्ज़ाम। और जो आपका जो कंपटीशन था, जो आप बोल सकते हो कि टफ कंपटीशन, जिन्होंने पूरी अच्छे से तैयारी की है वो बच्चे मात्र 4 से 5,000 बच्चे ही हैं जिन्होंने बहुत अच्छे से तैयारी कर रखी थी इस एग्ज़ाम की। अदरवाइज़ तो एग्ज़ाम से पहले दिन भी मेरे पास कॉल आ रहे थे बच्चों के और वो मुझे पूछ रहे थे कि सर इसका सिलेबस क्या रहेगा, सर इसका पैटर्न क्या रहेगा, कितने घंटे का एग्ज़ाम होगा, कितने प्रश्न आएंगे। तो आप सोच सकते हो कि बच्चों को अभी तक ये भी नहीं पता था कि इसका एग्ज़ाम किस तरीके से होगा। दूसरी बात, इसमें बच्चों को ये भी कन्फ्यूज़न था कि यह एक सरकारी जॉब है या नहीं, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे तो यह जॉब नहीं है। उसके बाद बच्चों को ये भी कन्फ्यूज़न था कि 2 साल के बाद क्या सैलरी में इम्प्रूवमेंट होगा या नहीं। तो ये बहुत सारे कन्फ्यूज़न थे। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ केवल 4 से 5 हज़ार बच्चों के साथ ही आपका कंपटीशन था और एग्ज़ाम टफ होने की वजह से इतनी अच्छी इसकी Cut off नहीं जाएगी। अगर आपके 65 से 70 या 75 मार्क्स तक भी आ रहे हैं तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मैथ के अंदर मैं कह सकता हूँ 40 में से 40 नंबर आपके आ जाएंगे और जीके के अंदर अगर आपने थोड़ा सा भी अच्छा जीके कर दिया तो 40 में से 20 नंबर आने का मतलब हो गए 60 नंबर। और सहकारिता विभाग का जो सिलेबस था, सहकारिता का जो एक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन थे वो बहुत इजी आए हैं, उसमें से 10 से 12 नंबर हर कोई ला सकता है। तो ये 60 और ये दो 72 से 75 नंबर तो हर कोई बंदा ला सकता है, ठीक है। तो 70 से 75 मुझे लगता है इसकी Cut off जाएगी। फिर आप लोग अपने अपने स्कोर मेरे साथ शेयर करें, उसके बाद फिर एक जो है फाइनल वीडियो आपके सामने बनाया जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई। कहीं पे कोई भी कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट, व्हाट्सएप और कॉल तीनों कर सकते हैं दोस्तों। आज के लिए क्लोज करते हैं। Thank you friend, have a nice day, bye bye.